इसमें भी बहुत मेहनत की होगी, गलत काम करने में भी मेहनत की जाती है। और आपको as a retail trader investor ये समझना पड़ेगा कि ये सब डॉक्यूमेंटेशन, ये सब काम आपके खिलाफ बन रहे हैं, आपके लिए नहीं। एक सौ एक करोड़ तैतीस लाख तिरपन हजार एक सौ अठारह रुपए अट्ठावन पैसे उसमें थे। और जो ये है R B E I P L Ravindra Bharti education private limited वाले, इनसे आप सबने एग्जाम्पल लेना है कि ऐसा नहीं बनना है। नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट में एजुकेशन जरूरी है। इससे एक रिटेल ट्रेडर या इन्वेस्टर को मार्केट के बिहेवियर की अंडरस्टैंडिंग हो जाती है और खुद कैसे बिहेव करना है उसका एक स्किल सेट आ जाता है, एक माइंड सेट आ जाता है। लेकिन स्टॉक मार्केट इंस्टीट्यूट खोल के उसको एक कवर बना के SEBI में लिखे गए सारे रेगुलेशंस के उल्लंघन करना वो इलीगल हो जाता है। ऐसा एक इंस्टीट्यूट है पुणे का, Ravindra Bharti educational institute private limited. SEBI ने पाया कि ये इलीगल तरीके से investment advisory करते थे, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज चलाते थे, गारंटीड रिटर्न्स बोलते थे और साथ में profit sharing का काम भी करते थे। pfutp का भी मामला लगाया गया है। इस वीडियो में जांचने की कोशिश करेंगे कितना पैसा कमाया, किस तरह से कमाया, क्या मॉडस ऑपरेंडी था और क्या पेनल्टी आज की तारीख में इनके ऊपर लगाई गई है। Let's get started. तो दोस्तों, सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि इस केस में कौन लोग मेजरली इन्वॉल्व है। RBEIPL Ravindra Bharti education institute private limited के फाउंडर्स मिस्टर Ravindra Bharti और उनकी बीवी Shubhangi Bharti, जिन्होंने कंपनी मिलकर करीब 2016 में लॉन्च की थी। इसके अलावा इनके दो यूट्यूब चैनल्स भी हैं, शेयर मार्केट भारती मराठी और हिंदी। मराठी वाले को करीब 1.12 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, करीब पौने चार करोड़ व्यूज आ चुके हैं। तीन साल पहले ये चैनल आया गया था। वहीं पे हिंदी वाले पे करीब आठ लाख तैंतीस हजार सब्सक्राइबर्स हैं और करीब एक करोड़ छत्तीस लाख लोगों ने इस चैनल की वीडियोस को देखा है। They also have an Instagram page जिसपे एक लाख चार हजार फॉलोअर्स हैं, फेसबुक पे एक लाख सात हजार, ट्विटर पे भी चार पाँच हजार फॉलोअर्स हैं। इनकी वेबसाइट पे भी महीने के आठ से दस हजार लोगों का विजिट होता है। सिंपल भाषा में इनका एक डिजिटल फुटप्रिंट है, सोशल मीडिया पे प्रेजेंस है और ये अच्छे खासे क्वांटिटी में लोगों को इन्फ्लुएंस या आगे चल के आप समझेंगे मिस इन्फ्लुएंस भी कर सकते हैं। अब ये केस क्या है, माजरा क्या है? SEBI ने इस केस को जब इन्वेस्टिगेशन किया है तो ये सो मोटो बेसिस पे किया गया है, मतलब SEBI ने ये इंस्पेक्शन खुद से की है। इसमें इनके क्लाइंट्स को फोन किए गए हैं SEBI के द्वारा। पूछा गया कि आपने कौन सा एजुकेशनल कोर्स लिया है, तो सामने से जवाब आता है कि हमें investment advisory सर्विस दी गई है। इनकी वेबसाइट पे जब चेक किया गया तो पता लगा कि जी हाँ, स्टॉक मार्केट कोर्सेज तो हैं ही, जो कि अट्ठाईस हज़ार आठ सौ रुपये से लेके सैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये तक अवेलेबल है। लेकिन इसके अलावा investment advisory सर्विस भी है जो कि पचास हज़ार रुपये से शुरू होती है। RBEIPL के जब बैंक अकाउंट्स खोले गए तो जनवरी 2018 से लेकर सितंबर 2023 तक पता लगा कि करीब एक सौ एक करोड़ तैंतीस लाख तिरपन हजार एक सौ अठारह रुपये अट्ठावन पैसे उसमें थे। ये सारा का सारा पैसा बिजनेस के थ्रू कमाया गया था। अब इसमें से कौन सा पैसा इलीगल गेन्स है, मतलब इलीगल तरीके से कमाया गया है, उसको चेक करने के लिए अलग-अलग एंट्रीज को चेक करना पड़ना था।
सब एंट्रीज चेक की गई। सारी एंट्रीज चेक करने के बाद पता लगा कि करीब नौ करोड़ इक्यालीस लाख सत्तानवे हजार सात सौ उनसठ रुपए बयालीस पैसे इलीगल तरीके से investment advisory services और टिप्स दे के कमाए गए हैं। लेकिन ये सिर्फ एक investment advisory का केस नहीं है। This is way beyond, this is very very strategic. बहुत बड़ी रणनीतियां बनी है कि किस तरीके से क्लाइंट को बरगलाया जाए, बहलाया जाए, फुसलाया जाए। मैं बताऊंगा अभी आपको। और ये नौ करोड़ इक्यालीस लाख रुपए इलीगल तरीके से टिप्स देके कमाए गए हैं। इसके अलावा जो और काम किए गए हैं उसके अलावा और भी पैसा कमाया गया है, उसके बारे में भी बात करते हैं। इसके अलावा डॉक्यूमेंटेशन के दौरान SEBI के हाथ में एक एग्रीमेंट लगा। इस एग्रीमेंट में बहुत अलग अलग तरह के स्लैब्स दिए गए थे, जिसमें एक्सपेक्टेड रिटर्न्स बताए गए थे, मैनेजमेंट फीस बताई गई थी, और ये जो एक्सपेक्टेड रिटर्न थे पच्चीस परसेंट से लेके एक हज़ार परसेंट तक थे। अब ये किस तरह से सॉल्व होता था आपके सामने अभी स्क्रीन पे आपको दिखेगा कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं, लमसम आप एक साल के लिए पैसा डालते हैं, तो मैनेजमेंट फीस मतलब R B E I P L वाले आपसे पाँच परसेंट पैसा लेंगे, आपको एक साल के अंदर पच्चीस परसेंट एक्सपेक्टेड रिटर्न मिलेगा। और अगर आपने पच्चीस परसेंट से ज़्यादा पैसा कमा लिए तो जितना भी पैसा आपका वो एक्स्ट्रा वाला होगा उसमें से चालीस percent profit sharing R B I P L रखेगा। और आगे चल के ये प्लान तीन साल के लिए भी आते हैं, जिसमें एक्सपेक्टेड रिटर्न वन हंड्रेड परसेंट होता है। पाँच साल में करीब दो सौ परसेंट का एक्सपेक्टेड रिटर्न होता है और दस साल के लमसम में अगर आप पच्चीस लाख रुपए प्रोवाइड करते हैं तो आपको एक हज़ार परसेंट तक का रिटर्न मिलेगा। उसमें से पच्चीस परसेंट मैनेजमेंट फीस है, मतलब करीब छः साढ़े छः लाख रुपए, और साथ में जो पैसा हज़ार परसेंट के बियॉन्ड बनेगा उसमें दस परसेंट शेयरिंग भी R B E I P L रखेगा। यस, और लोग करते हैं और लोग दे रहे हैं पैसा, सैकड़ों लोगों ने दिया। SEBI के अनुसार ये एग्रीमेंट चार सौ पाँच सौ लोगों के साथ किया गया था, लेकिन जब इनसे डॉक्यूमेंटेशन मांगा गया तो उन्होंने करीब दो सौ सवा दो सौ लोगों का ही डेटा दिया और वो भी इनकम्प्लीट था। इसमें क्लाइंट के अलग अलग इनवॉइस भी SEBI के हाथ लगे। फॉर एग्जाम्पल, एक साढ़े छः लाख रुपए का इनवॉइस था, इसमें कहा गया था कि साढ़े छः लाख रुपए R B E I P L को मिलेगा, पच्चीस लाख रुपए अपने ट्रेडिंग अकाउंट में डालना है, टिप्स हम आपको देंगे, अकाउंट में ट्रेडिंग आप करेंगे, नहीं तो आप हमें कंफर्मेशन दीजिए कि हम आपके लिए ऑर्डर प्लेस करें। पॉइंट ये है कि जैसे बाय एंड सेल होता है, जो एक्सपेक्टेड रिटर्न का वैल्यू है वहां तक पहुंचने के लिए मल्टीपल ट्रेड्स करवाए जाते थे। बार बार क्लाइंट के अकाउंट को बिजी रखा जाता था ताकि एक नंबर पे पहुंचा जा सके जो कि फैब्रिकेटेड होता था। उस नंबर के बियॉन्ड का जो रेवेन्यू शेयरिंग या Profit sharing है उसको कमाने के लिए ये क्लाइंट के अकाउंट को मिस हैंडल करते थे। और तो और कुछ क्लाइंट्स की रिकॉर्डिंग्स का ट्रांसक्रिप्ट भी इंग्लिश में ट्रांसलेट करके इस ऑर्डर में शेयर किया गया है, जिसमें कि क्लाइंट को पता ही नहीं होता था कि उनके पोर्टफोलियो में अभी बाइंग करना है या सेलिंग। उनको बस कहा जाता था कि हम आपको जो बोले आपको ओके बोलना है ताकि हमारे पास एक रिकॉर्ड रहे।
कि हमने आपसे कंफर्मेशन दिया था। अब यहाँ पे चीज़ें थोड़ी इंटरेस्टिंग हो जाती है। यहाँ पे हम समझने की कोशिश करेंगे कि इनका एजुकेशन इंस्टीट्यूट और इनका एपी का बिजनेस किस तरह से आपस में कनेक्टेड था। देखिए, क्लाइंट एक ही है जिसको टिप्स और एडवाइजरी बेची गई है, जो कि अलग अलग रेंज की थी, जहाँ पे उनसे मैनेजमेंट फीस भी ली गई है। अब क्लाइंट को इनके ऑफिस से एक फोन जाता था जहाँ पे बताया जाता था कि आज के ये सब ट्रेड्स हैं जो आपको लेने हैं, या तो आप लीजिए और हमें कॉन्ट्रैक्ट नोट का स्क्रीनशॉट या कॉन्ट्रैक्ट नोट भेज दीजिए, नहीं तो आप कंफर्मेशन हमें दीजिए, हम आपके लिए ऑर्डर एग्जीक्यूट कर देंगे। अब इस कॉल के दौरान वो सारे के सारे शेयर बता दिए जाते थे जो कि ट्रेड करने हैं, और क्लाइंट को कहा जाता था कि मैं आपको दोबारा फ़ोन करूंगा अलग फ़ोन से, उस फ़ोन पे मैं आपको यही बात बोलूँगा और आपको कहना है ओके ट्रेड कर सकते हैं। अब यही एम्प्लॉय उसी क्लाइंट को उसी ऑफिस से अलग फ़ोन करता था दूसरे फ़ोन से और कहता था कि आज ये ट्रेड्स निकले हैं, क्या आप ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हमसे करवाना चाहेंगे? क्लाइंट कहता था ओके, क्योंकि क्लाइंट को अभी बोला गया है कि आपको ओके बोलना है। तो एक तरीके से पहले टिप्स दी जा रही थी और एपी का सर्कुलर है जहां पे क्लाइंट से कंफर्मेशन लेनी है कि क्लाइंट ने कहा है ट्रेड ले लो, तो ये कॉल रिकॉर्डेड होती थी। ये रिकॉर्डेड कॉल को एज अ डॉक्यूमेंट रखा जाता था कि कल को कहीं SEBI ने पूछ लिया तो हम कह सकते हैं कि हमने जो ट्रेड की है क्लाइंट की कंफर्मेशन ली है। अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि जो कंफर्मेशन क्लाइंट ने दी है ट्रेड को प्लेस करने के लिए, वो ट्रेड का ओरिजिनेशन क्लाइंट ने नहीं, इसी एम्प्लॉय ने पहली वाली कॉल में करवाया था। तो एक तरीके से क्लाइंट को ट्रेड करने के लिए इंड्यूसमेंट ऑलरेडी दी जा चुकी है, इलीगल तरीके से उसके पैसे लिए जा चुके हैं, और साथ में एज एन एपी, क्योंकि डीमेट अकाउंट भी इसी एपी के द्वारा खोला गया है, जब ट्रेड करेगा तो वहां से रेवेन्यू शेयरिंग डीमेट अकाउंट के थ्रू ये एपी फिर से कमाएगा। मतलब एक कंपनी एक ही क्लाइंट से मल्टीपल तरीके से पैसा कमा रही है और क्लाइंट को आइडिया ही नहीं है कि उसके साथ क्या क्या हो रहा है। अब SEBI की फाइनल फाइंडिंग्स ये थी कि ये जो RBEIPL है कितने ही सालों से ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी चला रहे हैं, investment advisory भी दे रहे हैं। स्ट्रेंज पार्ट है इसके investment advisory का, इनके पास कोई लाइसेंस नहीं है। अपने क्लाइंट्स को अनरियलिस्टिक रिटर्न्स दिखाने की कोशिश की जा रही है, एक साल में 25% से लेके 10 साल में 1000% तक, और उसके बाद उसके ऊपर profit sharing, मैनेजमेंट फीस, ये सब कुछ किया जा रहा है, which are against the guidelines of PMS, Portfolio Management Services Regulation. इसके अलावा RBEIPL ने खुद 290 क्लाइंट्स का तो डेटा माना है कि इन्होंने वहां से करीब 5 करोड़ 44 लाख रुपए लिए। सारी की सारी बैंक एंट्रीज को क्रॉस चेक करने के बाद, सारे के सारे वायलेशंस को देखने के बाद SEBI ने पाया कि करीब 12 करोड़ तीन लाख बयासी हजार एक सौ तीस रुपये इक्यानवे पैसे इलीगल तरीके से कमाए गए। हालांकि हंड्रेड्स ऑफ करोड़ रुपीस इस बिजनेस ने कमाए हैं। ये interim order है। अभी बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे डेटा, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स को खंगालना बाकी हो सकता है। देयर इज ए पॉसिबिलिटी कि पीएमएस, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज, जो कि ज़्यादातर बड़े स्केल पे किया जाता है, वहाँ पे कुछ और नया पैसा, नई फाइंडिंग्स दिखे। But as of now illegal voter gains, मतलब गलत तरीके से पैसे कमाए हैं बारह करोड़ तीन लाख बयासी हज़ार एक सौ तीस रुपये इक्यानवे पैसे। इनके ऊपर जो वायलेशंस हैं, इतनी वायलेशंस शायद ही पिछले कुछ सालों के किसी एक केस में देखी गई होंगी। 12A prohibition of manipulative and deceptive devices insider trading, penalty for failure to furnish information जो कि पंद्रह ए के अंदर आता है, पंद्रह ई बी के अंदर penalty for default in case of investment adviser and research analyst जो कि मैक्स इन्वेस्टमेंट के केस में भी लगाया गया था, पंद्रह H A penalty for fraudulent and unfair trade practices P F U T P, पंद्रह H B section nine I A regulations. मतलब इतने सब सेक्शन हैं, इतने रेगुलेशन वायलेशंस हैं कि this list can just go on. But SEBI ने डैमेज कंट्रोल करने के लिए एक इमरजेंसी ऑर्डर, interim order लगा दिया है। सितंबर से ये इन्वेस्टिगेशन इनको पता लग गया है, तो कुछ ना कुछ चेंजेस इन्होंने भी किए अपने कंपनी के रिस्ट्रक्चरिंग में, सीईओ चेंज करना या फेस चेंज कर देना कंपनी का। बट उससे पहले साढ़े पाँच साल के अंदर, साढ़े छः साल के अंदर जो जो हुआ है उसके कुछ फाइंडिंग्स इस interim order में SEBI के ला दिए गए हैं। लेकिन ये केस समझना होगा, ये, ये मेंटेलिटी समझनी होगी कि लोग अगर लाखों रुपए मैनेजमेंट की फीस के अंदर हज़ार परसेंट रिटर्न को देखकर ये समझ के पैसा किसी के हाथ में दे देते हैं तो उनकी सोच में भी चेंज लाने का एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है। लेकिन उन लोगों का क्या, चूँकि पाँच छः या लाखों रुपए ऐसे लोगों के हाथ में दे देते हैं। भारत की स्टॉक मार्केट एजुकेशन इंडस्ट्री क्यों अभी भी अनफ्रेगमेंटेड है, क्यों एक बड़ा प्लेयर या कोई स्टार्टअप नहीं है? Because they know the mentality of the consumer, the mentality of the retail trader, investor, चाहे वो नया हो चाहे पुराना, एक पॉइंट इन टाइम पे जाके वो गिव इन कर देता है। उसको लगता है कि कोई करवा दे बस, जो इजीली उनका रिटर्न दे। और जो करवाने वाले हैं वो शान और शौकत के साथ आपको कुछ ऐसी चीज़ें दिखाएंगे, समझाएंगे, बताएंगे जो कि आपको लगेगा सच है। आप वो सच को मानना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जो ये कह रहा है वो सच ही हो, प्लीज़ फॉर गॉड सेक, क्योंकि मैं नहीं कर सकता, ये करते बस। ये जो इन्वेस्टर की या रिटेल ट्रेडर की माइंडसेट है, this I am not sure can change, but I hope it does, because if it changes, अगर इसमें बदलाव आता है दोस्तों, तो जो लोग बरगलाते हैं, बेवकूफ़ बनाते हैं, वो नहीं रहेंगे, रिलेटिवली कम रहेंगे। जितना कम रहे उतना अच्छा। एजुकेशन का माइंडसेट रहे अगर पूरे के पूरे इकोसिस्टम में, things will change drastically. SEBI को ये सब केस भी नहीं करने पड़ेंगे क्योंकि ऐसे केस कम होंगे। मैं ये नहीं कह सकता नहीं होंगे, बट कम होंगे। खैर, अभी के लिए इन सारी पार्टीज़ को, इन सब लोगों को, तीन चार लोग हैं और कंपनी को कहा गया कि आप स्टॉक मार्केट में डील नहीं कर सकते, बाइंग एंड सेलिंग नहीं कर सकते, जो भी पैसे हैं आपके पास, जो भी स्टॉक्स है आपके पास रादर, वो आप अगले तीन महीने के अंदर एग्जिट कर सकते, और ये सारा का सारा पैसा आपसे इम्पाउंड किया जा रहा है, मतलब आपसे एक एस्क्रो अकाउंट में, अलग बैंक अकाउंट में लिया जाएगा और वो पैसा आपको वहाँ डालना है, SEBI को देना है। अभी पैसा SEBI के पास जाएगा। और जो ये है RBEIPL, Ravindra Bharti Education Private Limited वाले, इनसे आप सबने एग्जाम्पल लेना है कि ऐसा नहीं बनना है, गलत काम नहीं करने हैं। मतलब सोचने वाली बात यह है कि जो ये कॉन्ट्रैक्ट बन रखा है, कंपनी ने स्ट्रेटजी बना के, लोगों ने, एम्प्लॉयज़ ने मिलके कॉन्फ्रेंस रूम, बोर्ड रूम्स में बैठ के ये बनाया गया होगा ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, बार बार मीटिंग करनी पड़ी होगी, and finally this is our agreement करके एक डॉक्यूमेंट बना होगा जो कि क्लाइंट्स को दिया जाता है, जो कि क्लाइंट ईजिली ले ले।
इसमें भी बहुत मेहनत की होगी, गलत काम करने में भी मेहनत की जाती है। और आपको as a retail trader investor ये समझना पड़ेगा कि ये सब डॉक्यूमेंटेशन, ये सब काम आपके खिलाफ बन रहे हैं, आपके लिए नहीं। एनीवे, बोलने को बहुत कुछ है, लेकिन अभी एज ऑफ now RBEIPL के इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में जल्दी ही मिलेंगे। आई होप कि you learn from the mistakes that these people have done and not do it yourself. Thank you so much. Bye bye.